जय हिंद दोस्तों, लेक्चरेट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है US china trade war. तो आज के वीडियो में हम यही जानेंगे US china trade war क्या है और साथ ही यूरोपियन यूनियन ने चाइना के ईवीज पर जो बैन लगाया या फिर यूँ कहिए कि चाइना के ईवीज पर जो टैरिफ्स लगाए हैं उसकी क्या वजह है। तो दोस्तों, चाइना पूरी दुनिया में फेमस है अपने सस्ते प्रोडक्ट्स के लिए, पर चाइना अपने सस्ते प्रोडक्ट क्यों बेच पाता है और इतने सस्ते प्रोडक्ट बेचने के पीछे वजह क्या होती है, जिन देशों में सस्ते प्रोडक्ट्स बेचे जाते हैं उन देशों की इकोनॉमी पर क्या इंपैक्ट होता है। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं, शुरुआत करते हैं 2018 से। 2018 में अमेरिका में राष्ट्रपति थे डोनाल्ड ट्रंप और एक पॉलिसी लेकर के आए अमेरिका फर्स्ट। इस पॉलिसी के तहत डोनाल्ड ट्रंप ने तय किया कि भाई किसी भी कीमत पर दूसरे देशों को अमेरिका का नुकसान करने नहीं देंगे, जहाँ भी होगा अमेरिका का हित सबसे पहले होगा, उसके बाद ही दूसरे देशों के साथ में रिश्ते तय किए जाएँगे। प्रभाव यह हुआ कि यूएस ने चाइना से आने वाले कई सारे प्रोडक्ट्स पर टैरिफ्स बढ़ा दिए। टैरिफ्स इतने ज्यादा बढ़ा दिए कि अब उन प्रोडक्ट्स को अमेरिका में कोई खरीदार नहीं मिल रहा था। इसके बदले में फिर चाइना भी नाराज हो गया और चाइना ने अमेरिका के कई सारे प्रोडक्ट्स पर अपने यहाँ टैरिफ लगा दिए। तो दोस्तों, ये टैरिफ लगाने से होता क्या है और आखिरकार टैरिफ लगाने की जरूरत क्यों पड़ती है, या फिर यूँ कहिए कि दूसरा देश जो है इतना सस्ता प्रोडक्ट बना कैसे सकता है, और जब वो देश इतना सस्ता प्रोडक्ट बना रहा है तो फिर वो कंट्री जो वहाँ से इंपोर्ट कर रहा है अपने देश में उसका प्रोडक्शन सस्ता क्यों नहीं कर पा रहा है। दोस्तों बात करते हैं, आपने एक वर्ड तो सुना होगा डंपिंग, कि अगर आपको किसी देश के किसी पर्टिकुलर इंडस्ट्री पर अगर कब्जा करना है तो उस इंडस्ट्री के प्रोडक्ट को उस देश में इतना सस्ता बेचिए कि उस देश के लोकल मैन्युफैक्चरर्स उस प्रोडक्ट को बना ही ना पाए, उतने सस्ते दाम पर वो वहाँ बेच ही नहीं पाए। जैसा हमने थोड़े दिन पहले देखा था, इंडिया में अगर खिलौनों की बात करें तो चाइना इतने सस्ते खिलौने हमारे यहाँ बेच रहा था कि हमारे लोकल मैन्युफैक्चरर्स को बड़ी प्रॉब्लम हो रही थी कि जितना सस्ता चाइना का खिलौना इंडिया, इंडिया में बिक रहा है उतने में तो हमारा मैन्युफैक्चरर बना ही नहीं पा रहा है। रीजन क्या होता है? तो दोस्तों सबसे बड़ा रीजन होता है, चाइना अगर चाहे किसी देश में अपने किसी प्रोडक्ट की बहुत ज्यादा सेलिंग करना तो उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट की इंडस्ट्रीज को चाइना इतनी ज्यादा सब्सिडी दे देता है कि वो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज उस प्रोडक्ट को इतने सस्ते दाम में दूसरे देश में बेच पाता है कि जिस देश में बेचा जाता है वहाँ की लोकल इंडस्ट्रीज चूर चूर हो जाती है। इस वजह से उस देश में अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ता है, बेरोजगारी बढ़ती है और कहीं ना कहीं जो है लोगों को वेतन मिल रहा होता है उसमें भी कमी आती है। तो अभी फिलहाल जो मुद्दा शुरू हुआ है वो यहाँ से शुरू हुआ है कि यूरोपियन यूनियन ने चाइना की ईवीज पर बैन लगाया है। बाइडेन भी यही बात कहने कि भाई चाइना से आने वाली कुछ ईवीज पर हम लोग बैन लगाएँगे। बैन लगाने की वजह सिर्फ इतनी है कि चाइना की कंपनियाँ इन ईवीज को इतने सस्ते में बनाकर बेच रही है कि ईयू के कई सारे मैन्युफैक्चरर्स को प्रॉब्लम आ रही है, वहाँ के लोकल मैन्युफैक्चरर्स की ईवी बिक ही नहीं पा रही है। वजह सिर्फ ये है कि चाइना सस्ते में बेच रहा है और चाइना सस्ते में दे रहा है तो यूरोपियन यूनियन के जो देश हैं वहाँ की लोकल इंडस्ट्रीज को बड़ा घाटा हो रहा है।
तो दोस्तों, ये Trade war कैसे होता है, Trade war के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम शामिल है और किससे, इससे किसी देश को क्या फायदा होता है। तो Trade war के अंदर सबसे बड़ी चीज होती है टैरिफ लगाना, कि साहब अगर कोई देश हमारे देश में सस्ता सामान बेच रहा है तो सामान के ऊपर आप टैरिफ लगा दीजिए। वो टैरिफ आप कहीं ना कहीं डब्ल्यूटीओ के अंतर्गत ही लगा सकते हैं, डब्ल्यूटीओ की तय की गई गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग ही लगा सकते हैं। टैरिफ लगाने से वो प्रोडक्ट हमारे देश में महंगा हो जाएगा, इसलिए हमारे देश के लोग उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को नहीं खरीदेंगे। और अब क्या ऑप्शन बचेगा कि लोकल मैन्युफैक्चरर से ही वो प्रोडक्ट आपको परचेस करना पड़ेगा। कई बार ऐसा होता है कि आप टैरिफ लगाने से बात अगर नहीं बनती है तो फिर आप क्या करते हैं, अपने ही देश में उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए अपनी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज को सब्सिडी देने लगते हैं। जब मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज को सब्सिडी मिलने लगती है तो उससे वो प्रोडक्ट अपने देश में सस्ता हो जाता है कंपैरेटिवली जो प्रोडक्ट इंपोर्ट किया जा रहा है, इसलिए लोकल प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ जाती है। कई बार टैरिफ और सब्सिडी से काम नहीं चलता है, कई बार उस प्रोडक्ट पर डिपेंडेंसी ज्यादा होती है तो उस प्रोडक्ट का कोटा तय कर दिया जाता है कि कितनी मात्रा में उस प्रोडक्ट को इंपोर्ट किया जा सकता है। और अगर टैरिफ कोटा सब्सिडी से काम ना चले तो फिर 100% उस प्रोडक्ट पर भी बैन लगा दिया जाता है। पर दोस्तों ये सारे इसके हल नहीं होते हैं, क्योंकि जब भी टैरिफ लगाया जाता है या फिर बैन लगाया जाता है, फिर कोटा फिक्स किया जाता है, तो अल्टीमेटली सफर तो कंज्यूमर ही करता है, कस्टमर ही करता है। तो इसलिए यूएस और चाइना के बीच में Trade war चल रहा है। हालांकि कई दौर की मीटिंग्स हुई है, इन मीटिंग्स में अमेरिका ने चाइना को इस बात के लिए भी मना लिया कि आपको हमारे यहाँ से और परचेसिंग करनी पड़ेगी, परचेसिंग बढ़ानी पड़ेगी। चाइना राजी भी हो गया था कि हाँ चलिए हम यूएस से अपनी परचेसिंग को और बढ़ा लेंगे, बट कहीं ना कहीं यूएस चाइना इस दुनिया के दो बड़े खरीदार और दो बड़े प्रोड्यूसर्स हैं, तो जब इनके बीच में Trade war चलता है तो उसका इंपैक्ट कहीं ना कहीं ग्लोबली दूसरे देशों पर भी आता है। दोस्तों चाइना और अमेरिका के बीच में जो ठसक है ये यूं ही नहीं है। शुरुआत 2018 के डोनाल्ड ट्रंप के अमेरिका फर्स्ट पॉलिसी से हुई, उसके बाद में आरोप लगे कि कोविड को फैलाने में चाइना का बड़ा रोल है। उसके बाद जो है ये दूरियां और भी बढ़ती गई जब यूएस के सपोर्ट में जब यूक्रेन जो है रशिया से वार लड़ने लगा तो रशिया यूक्रेन वार के टाइम पर चाइना पूरी तरह से रशिया के सपोर्ट में खड़ा रहा। तो जियोपॉलिटिक्स है, चाइना और यूएस जो है अपने आप में पहले यूएस चाइना को इतना बड़ा थ्रेट नहीं मानता था, बट अब चाइना के लिए, यूएस के लिए सबसे बड़ा थ्रेट जो है वो चाइना ही हो रखा है। तो ये Trade war और अभी लंबा खींचने की कहीं ना कहीं संभावना है, पर डेफिनेटली ये दोनों समझदार देश है, अपने हितों का नुकसान नहीं करेंगे, ये निश्चित तौर पर इसको सुलझा लेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत, इंकलाब जिंदाबाद, भारत माता की जय।